Hello students, welcome to Magnet Brains. हम आ गए अपना नया चैप्टर, kshitij का नया चैप्टर, चैप्टर नंबर 5, Nana Sahab Ki Putri Devi Maina Ko Bhasm Kar Diya Gaya. ये चैप्टर जो है ये रिपोर्ताज विधा में लिखा गया है, रिपोर्ताज शैली में लिखा गया। हमने बताया ना, हर चैप्टर के साथ हम आपको गद्य की हर एक विधा समझाते हुए चलेंगे। तो रितो, रिपोर्ताज विधि क्या होती है, जैसे हम कोई रिपोर्ट तैयार करते हैं, जैसे कोई घटना घट गई और आपसे बोला जाए कि कोई रिपोर्ट रेडी करिए उस घटना पे कि कैसे कैसे वो घटना घटी, कब घटी, कहाँ घटी, किसके साथ घटी, तो हम एक रिपोर्ट तैयार करते हैं ना। तो उसी तरीके से उसी शैली में लिखा गया ये पाठ है। पाठ लिखा है चपला देवी ने। चपला देवी के बारे में ज़्यादा कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। क्यों? क्योंकि जैसे स्वतंत्रता के समय बहुत से ले, नए लेखक उभरे अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए, उसी में बहुत सी महिलाएं जो आई थी उन्होंने उसी बीच अपनी कुछ शैलियां प्रस्तुत करी और उसके बाद वो कहाँ कहाँ से आई थी, कहाँ चली गई, इस बारे में कोई भी जानकारी नहीं मिल पाई। तो उन्हीं का एक ये जो है गद्य विधा का रिपोर्ताज आपका विधा में दिया गया है, गद्य में लिखा हुआ, तो वो हम पढ़ेंगे। तो पढ़ने से पहले हम ये जान लें कि ये कहानी उत्तर प्रदेश के बिठूर में घटित हुई। बिठूर कानपुर के नज़दीक है। वहाँ पर जो है, वहाँ के जो राजा थे धूधू पंत नाना साहब, उनकी बेटी के ऊपर ये एक कहानी है किस तरीके से उनकी निर्मम हत्या कर दी गई थी। तो हम देखते हैं कि अंग्रेजों ने कितनी निर्ममता के साथ उनकी हत्या करी थी, उसी पर ये पूरा पाठ लिखा गया है। चलिए देखते हैं, जानते हैं और समझते हैं कि इसमें क्या लिखा गया है। सन 1857, हमें पता है कि भारत में सबसे पहला क्रांतिकारी विरोध 1857 में हुआ। ये रा, रानी लक्ष्मीबाई जी जिस टाइम में इन्होंने शामिल हुई थी विद्रोह में, ये उसी टाइम के बाद की बात है। सन 1857 के विद्रोह विद्रोही नेता धोंडोपंत नाना साहब जब क्रांति में असफल होकर भागे तो वो अपनी बेटी मैना को साथ ना ले जा सके। तो 1857 की जो क्रांति हुई थी वो असफल हो गई थी, हम सभी जानते हैं। लक्ष्मीबाई जी को मृत्यु प्राप्त हुई थी और भी बहुत से जितने सारे नेता थे उन सभी को ढूंढ ढूंढ के मारने के आदेश दे दिए थे अंग्रेजों ने। तो उसी में थे हमारे धोंडोपंत नाना साहब। तो ये क्या थे, जब भागे, क्रांति असफल हुई तो ये किला छोड़कर भागने लगे। तो भागते समय ये अपनी बेटी को अपने साथ नहीं ले जा सके, कुछ कारणवश से वो अपने साथ नहीं ले जा सके। मैना कानपुर के पास बिठूर में ही पिता के महल में रहती थी। तो पिता का महल था नाना साहब धोंडोपंत का, तो उसी में वो रहती थी। कहाँ था वो? कानपुर में, कानपुर के पास बिठूर में। उसी समय अंग्रेजों के एक दल ने बिठूर पहुंचकर नाना साहब के महल को लूट लिया। तो अब क्या था, महल है तो बहुत सारी लेविश चीजें भी होंगी, धन संपत्ति भी होगी। तो अंग्रेजों का एक दल आया उनको ढूंढने के बहाने और पूरा महल लूट लिया गया, लेकिन नाना साहब कहीं नहीं मिले।
अंग्रेज सेनापति तोपों के गोलों से महल को नष्ट कर दिया कर दिया जाए। सेनापति ने क्या बोला? तोपों के गोलों से महल को नष्ट कर दिया जाए, ऐसा सेनापति ने बोला। ऐसा कह रहा था तभी एक सुंदर बालिका बरामदे में आकर खड़ी हो गई तथा महल को ना तोड़ने के लिए अंग्रेज सेनापति से निवेदन करने लगी। तो क्या हुआ, जब जैसे आदेश दिया कि भाई महल लूट लिया गया, नाना साहब है नहीं, तो उनसे क्या क्या, क्या बोला गया कि तुरंत का तुरंत पूरा महल तोपों के गोले से उड़ा दिया जाए, तोड़ दिया जाए। ये बात जो है एक छोटी सी बालिका सुन रही थी। जैसे ये बात आई वो बाहर आई और बोलने लगी कि कृपा करके इस महल को मत तोड़िए। किससे बोलने लगी? सेनापति से बोलने लगी। उस छोटी उम्र की लड़की के दुखी चेहरे को देखकर सेनापति को उस पर दया आ गई। उसने बालिका से पूछा कि वह महल में क्या बचाना चाहती है। मतलब कहने का मतलब है कि अगर हम वो बोलती है ना कि आप महल मत तोड़िए, तो वो उससे बोलते हैं कि आखिर तुम इस महल के अंदर क्या बचाना चाहती हो? भाई तो पिताजी तुम्हारे हैं नहीं, लूट सब कुछ लिया गया है, अब बचा क्या है जो इस महल के अंदर तुम बचाना चाहती हो? तो बालिका ने सेनापति के प्रति प्रश्न किया कि वे महल को क्या तोड़ना चाहते हैं। कहने का मतलब है कि वो महल को क्यों तोड़ना चाहते हैं? भाई वो नाना साहब को पकड़ना चाहते हैं ना, नाना साहब तो है नहीं। उनके प्रश्न पे उसने दोबारा प्रश्न किया, प्रतिप्रश्न किया कि आखिर आप क्यों तोड़ना चाहते हैं। सेनापति ने उत्तर दिया कि यह महल विद्रोहियों के नेता नाना साहब का है। उन्होंने उन्होंने बोला, जब उसने पूछा ना कि क्यों तोड़ना चाहते हैं, तो उसने बोला कि ये विद्रोहियों के नेता नाना साहब का महल है। भाई हमारे लिए विद्रोही मतलब हम जो मिलेगा हम सब उसका उसका सब कुछ तबाह कर देंगे, अगर वो मुझे मेरे हाथ नहीं लगा तो मैं उसका सब कुछ तबाह कर दूंगा। अतः इसे नष्ट करने का आदेश मिला। बालिका ने कहा दोषी तो शस्त्र उठाने वाले हैं। ठीक है, दोषी कौन है? शस्त्र उठाने वाले, अर्थात जैसे कि उनके पिता, उन्होंने अंग्रेज शासन की तरफ उठाया तो दोषी तो वो हुए ना। मकान तो जड़ पदार्थ है, मकान का क्या दोष है? मकान खड़ा है वो एक जड़ है, एक निर्जीव वस्तु है, तो उससे क्या दुश्मनी है आपकी? आपकी दुश्मनी तो जिन्होंने आपके खिलाफ शस्त्र उठाया उनसे है, और उस मकान से तो कुछ भी नहीं है, मकान से आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, तो आप क्यों मकान को गिरा देना चाहते हैं? इसने तो कोई अपराध नहीं किया, इसे नष्ट ना करिए। यह स्थान मुझे बहुत प्रिय है, इसकी रक्षा कीजिए। भाई किसी के लिए भी किसी का स्थान बहुत ज्यादा प्रिय होता है। अब वो उस महल में अकेली थी, उसका पिताजी नहीं थे, कोई नहीं थे, अगर उसका घर भी उससे छूट जाएगा तो वो कहाँ जाएगा, है ना। तो वही वो बोल रही थी कि ये मेरे लिए बहुत प्रिय है, कृपया करके इसको मत गिराइए, मत तोड़िए।
बालिका ने बताया कि आपकी पुत्री मेरी बहुत अच्छी दोस्त थी। अब क्या जो सेनापति थे, सेनापति को, सेनापति की पुत्री और देवी मैना यानी कि नाना साहब की जो पुत्री हैं वो दोनों बहुत अच्छी मित्र थी। तो ये बात किसने, मैना ने सेनापति को बताई कि ऐसा ऐसा है कि आप और आपकी जो आपकी पुत्री हैं वो मैं मैं और जो है वो आपकी पुत्री दोनों बहुत ही अच्छे मित्र हैं। जब वह थी तो आप भी मेरे घर आते थे तथा मुझे अपनी पुत्री जैसा प्यार करते थे। उसकी मृत्यु पर मैं बहुत दुखी हुई थी। तो सेनापति जी की जो पुत्री थी वो अब नहीं थी, उनकी मृत्यु हो चुकी थी, छोटी उम्र में ही मृत्यु हो चुकी थी। तो उन्होंने बताया कि जब वो थी तो आप मेरे घर आते थे उनको लेकर, हम लोग बहुत बातें करते थे, आप मुझे भी बहुत प्यार करते थे। जब वो, जब उसका देहावसान हुआ यानी कि उसकी मृत्यु हुई तो मैं इस बात पर बहुत ज़्यादा दुखी हुई थी। उसकी एक चिट्ठी अब तक मेरे पास है। सेनापति ने मैना को पहचान लिया। वह बोला, मैं महल बचाने का प्रयत्न करूंगा। इसी समय अंग्रेजों के प्रधान सेनापति आउट्रम वहां आ गया और सेनापति हे से बोला कि नाना का महल अभी तक उड़ाया क्यों नहीं। तो क्या हुआ कि उसने जब उसने पहचान लिया, अभी तक वो पहचान नहीं पा रहा था, जब मैना ने ये चीज बोली तो जो सेनापति हे थे उन्होंने उसको पहचान लिया। उन्होंने बोला कि अच्छा ठीक है, अब जब लगाव है तो घर से भी लगाव है भाई, हम पहचानते हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं इस महल को बचाने का प्रयत्न अवश्य करूंगा। ये बात वार्तालाप चल रही थी, इसमें प्रधान सेनापति आउट्रम आ गया। आउट्रम तुरंत आते चिल्लाने लगा, अरे ये अभी तक नाना साहब का महल क्यों नहीं उड़ाया गया, क्यों नहीं तोड़ा गया? भाई महल में नाना साहब है नहीं, महल से सारी संपत्ति लूट ली गई है, कोई है नहीं, तो इसको तोड़ के बराबर करो। तो इस बात से वो बहुत खफा हुआ और बहुत ज्यादा चिल्लाने लगा। हे ने कहा कि क्या किसी तरह नाना साहब का यह महल बच सकता है? तो हे ने ही बोला कि क्या हम, सेनापति से बोला, क्या हम किसी तरीके से नाना साहब का ये महल बचा सकते हैं? प्रधान सेना सेनापति ने कहा, गवर्नर जनरल की आज्ञा मिलने पर ही बच सकता है। अंग्रेज नाना से बहुत नाराज हैं, नाना के वंश तथा महल पर दया दिखाना असंभव है। तो गवर्नर ने कहा कि अगर आज्ञा कहाँ से मिले, गवर्नर जनरल से। गवर्नर जनरल अगर आज्ञा दे दे कि इस महल को नहीं तोड़ा जाएगा तो इसी एक कंडीशन में ये महल बच सकता है। लेकिन नाना साहब पे अंग्रेजी शासक बहुत ज्यादा नाराज हैं, इसलिए ये हो पाना मुश्किल है, क्योंकि ये उन्होंने बहुत ज़्यादा विद्रोह किया, बहुत ज़्यादा उन्होंने नुकसान पहुंचाया अंग्रेजी शासक को, इसलिए इस महल को तोड़ने से बचाए जाना बहुत ही मुश्किल है कि अगर जो गवर्नर जनरल हैं वो इस बात पर कभी राजी होंगे।
सेनापति हे ने कहा, फिर लाफेंट केविन यानी governor general lord lord Fort Canning को इस विषय का तार देते हैं। उन्होंने क्या बोला कि गवर्नर जनरल को हम इस बात का तार देते हैं। भाई उस समय स्पीड पोस्ट वगैरह थोड़ा चलती थी, तार चलता था, तो उन्होंने बोला हम उनको तार लिखकर भेजेंगे। आउट्रम ने कहा कि आप ऐसा क्यों चाहते हैं, हम इस महल को बिना नष्ट किए तथा नाना की लड़की को गिरफ्तार किए बिना नहीं छोड़ सकते। तो आउट्रम तो पूरी तरीके से क्या था, वो अंग्रेजी शासक था और बहुत ही क्रूर था। लेकिन हे भी अंग्रेजी अंग, अंग्रेजी सेनापति थे, लेकिन उनके अंदर इतनी क्रूरता नहीं थी, क्योंकि वो अपनी पुत्री को खो चुके थे और उसी की फ्रेंड का महल तोड़ना, मतलब उनके अंदर दया भाव था। तो उन्होंने कहा ठीक है चलो हम बचाने की कोशिश करते हैं। तो अब उन्होंने बोला कि मुश्किल है। उन्होंने क्या किया कि अब हम इसको बचाने के लिए गवर्नर जनरल के पास एक तार भेजेंगे, और उन्होंने वो तार भेज भेज भी दिया। लेकिन आउट्रम क्या कहता है, कहता है कि आप क्यों बचाना चाहते हैं, क्योंकि नाना साहब हमारे दुश्मन हैं, मतलब उन आ, अगर नाना साहब अंग्रेजों के दुश्मन, अंग्रेजी शासक के दुश्मन है, तो आपके भी दुश्मन, हमारे भी दुश्मन, तो हमें क्या है, इसकी पुत्री को गिरफ्तार कर लेना चाहिए और उस महल को उड़ा देना चाहिए, यही हमको आदेश भी मिला है और इसका पालन करिए। तो लेकिन जो है आ, सेनापति हे थे वो अड़े हुए थे कि हम जो है उस मैना को गिरफ्तार नहीं करेंगे और ना ही इस महल को उड़ाएंगे, हम इसको बता, बचाना चाहेंगे, क्योंकि क्रांतिकारी कौन थे, क्रांतिकारी तो मैना के पिताजी थे, वो तो मिले नहीं, तो उसको गिरफ्तार करना और घर गिराने का कोई सेंस ही नहीं है, क्यों हम ऐसा ऐसी क्रूरता करें, किसी बच्चे से उसकी जिंदगी छीने और उसका घर भी छीन लें। तो ऐसा नहीं करना चाहते थे सेनापति। सेनापति हे दुखी होकर चला चला गया। उसके बाद आउट्रम ने नाना के महल को घेर लिया। अंग्रेज सिपाही फाटक तोड़कर महल के अंदर घुस आए। अब जब इतनी बात हो रही थी, तार भेजने की बात हो रही थी, सब कुछ हो रहा था, लेकिन आउट्रम क्या था, वो हे से बड़ा सेनापति था। सेना जो था क्या कहते हैं, हे तो जो थे वो नीचे पद पे थे और आउट्रम बड़ा। तो उसने तुरंत आदेश दिया कि तुम यहाँ से चले जाओ, अब यहाँ की कमान मैं संभालूंगा, ठीक है, और उनको जाने का आदेश देता है। फिर विवश होके हे को जाना पड़ता है। अब वहां की सारी कार्रवाई देखने वाला कौन था, आउट्रम, क्रूर आउट्रम था कि वो जो है उसको बिल्कुल छोड़ना नहीं चाहता था। उधर आउट्रम ने नाना के महल को घेर लिया, चारों तरफ से महल को घेर लिया गया। अंग्रेज सिपाही फाटक तोड़कर महल के अंदर घुस गए। अब क्या था, जितने भी थे वहां पे, जितने भी फाटक फाटक थे सब तोड़ ताड़ के जितने भी सिपाही थे वो क्या हुए, अंदर चले गए।
अब उन्होंने मैना को बहुत ढूंढा किंतु वह ना मिली। उसी दिन लॉर्ड कैनिंग का तार आया जिसका आशय इस प्रकार था। लंदन के मंत्रिमंडल का मत है कि नाना के स्पष्ट चिन्ह तक को मिटा दिया जाए, इसलिए वहां की आज्ञा, वहां की आज्ञा के विरुद्ध कुछ नहीं हो सकता। अब तार तो भेजा जा चुका था वहां के महल को बचाने और मैना को बचाने के लिए, जिसे हे ने पहले कर दिया था। अब क्या हुआ, फाटक तोड़ के अंदर सिपाही घुस गए और वहां पर मैना को ढूंढने लगे, लेकिन पूरा महल खोज लिया गया, कोई भी मैना को ढूंढ नहीं पाया, सब थक हार गए। लेकिन इतने में ही लॉर्ड कैनिंग गवर्नर जनरल का तार आया। वो जो तार भेजा था हे ने, उसका जवाब आया कि नाना साहब के स्मृति चिन्ह तक को मिटा दिया जाए, मतलब उनकी एक भी निशानी कहीं नहीं रखी जाए, सबको मिटा दिया जाए, महल को तोड़कर तहस नहस कर दिया जाए। यही आदेश था ना, स्मृति चिन्ह को मिटा दिया जाए, इसलिए वहां की आज्ञा के विरुद्ध कुछ नहीं हो सकता था। यानी यहाँ की मतलब अब जो है करना ही पड़ेगा, क्योंकि गवर्नर जनरल का ऑर्डर था, अब उसे कोई भी डिनाई नहीं कर सकता था, तो अब महल को टूटना ही था। समय उसी समय क्रूर जनरल आउट्रम की आज्ञा से नाना साहब के सुविशाल राजमहल पर गोलाबारी होने लगी। घंटे भर में उसे मिट्टी में मिला दिया गया। अब जैसे ही तार मिला तो आउट्रम तो यही चाह रहा था कि भाई महल गिरा दिया जाए, उसने तुरंत आदेश दिया और गोलाबारी प्रारंभ हो गई। वो महल जिसके अंदर मैना मौजूद थी, ढूंढा गया था मगर मैना को कोई ढूंढ नहीं पाया था, लेकिन मैना थी तो उसी के अंदर, क्योंकि उसी के अंदर हे को मिली थी। तो अब क्या हुआ, महल में गोलाबारी करके पूरा महल गिरा दिया गया। घंटा भर लगा, एक घंटा लगा और पूरा का पूरा महल मिट्टी का ढेर बनके रह गया। उस समय लंदन के प्रमुख पत्र टाइम्स में छपा। अब क्या हुआ कि यहीं पे ये सीन खत्म कर दिया गया। अब कुछ दिन बाद क्या हुआ, हे की पेशी लंदन में हुई थी, तो उसी के वक्तव्य में एक पत्र छपा, यानी कि न्यूज़पेपर पे एक जो है आर्टिकल निकला। उसमें क्या था निकला, बड़े दुख का विषय है कि भारत सरकार दुर्दांत नाता नाना को नहीं पकड़ सकी। हम अंग्रेज जीते जी अंग्रेज नर नारियों के नरसंहार का बदला लेना कभी नहीं भूलेंगे। सर थॉमस हे की हे कि नाना की बेटी पर दया करने की बात से हंसी आती है। शायद वे बुढ़ापे में उस महारा महाराष्ट्री कन, कन्या के सौंदर्य पर मोहित होकर अपना कर्तव्य भूल गए।
अब क्या हुआ था कि जो है वो तो मिली नहीं, पूरा महल ढा दिया गया, सब कुछ हो गया। फिर उन उनके बारे में अब हे अंग्रेजों के नज़र में हे जो नैना के लिए इतनी सहानुभूति दिखा रहे थे, ये बहुत ही गलत बात थी। नाना को कोई पकड़ नहीं पाया, उनकी पुत्री को कोई पकड़ नहीं पाया, महल ढा दिया गया और एक अंग्रेज सेनापति उनसे सहानुभूति रख रहा था। अंग्रेजों के लिए ये बिल्कुल भी बर्दाश्त के बाहर था। तो वहां की पत्रिका ने ये चीज छापी कि नाना को हम पकड़ नहीं पाए क्योंकि उन्होंने बहुत नरसंहार किया, क्योंकि वहां उन्होंने क्या किया था, छाव उस पर छावनी पर अटैक करके बहुत सारे अंग्रेजों को मार दिया था। तो अब उनको तो पकड़ नहीं पाए, और दूसरा हे हमारे सेनापति जो है वो उनकी पुत्री पर दया दिखा रहे और चाहते थे कि उनका महल ना तोड़ा जाए। ये कितनी शर्मनाक बात है, ऐसा वहां के पत्र में छपा। नाना की अब उन्होंने बोला, उन्होंने ये बोला कि शायद जो हमारे हे थे सेनापति वो मराठ, वो जो मैना थी वो मराठी कन्या थी, तो वो बोले महाराष्ट्रीयन कन्या के सौंदर्य पे मोह हो गए थे, यानी कि उसको प्यार करने लगे थे, ऐसा करके एक वक्तव्य छापा गया। नाना की लड़की को हे के सामने फांसी पर लटका देना चाहिए। उसी वर्ष सितंबर की आधी रात के समय नैना महल के खंडरों में बैठी रो रही थी। तो वहां पे क्या छापा गया, जो महल था, क्या कहते हैं, जो ये पत्र लिखा गया उसी के एंड में दिया गया कि हे के सामने नैना को फांसी दे देनी चाहिए। और इधर क्या हुआ, पूरा महल तोड़ा जा चुका था। भारत में बिठूर में पूरा महल तोड़ा जा चुका था। जब पूरा महल ढेर बन गया तो क्या हुआ, वहां पर एक छोटी सी कन्या आकर उस महल के ढेर पर बैठकर जोर जोर से रोने लगी और उसकी रोने की आवाज कहाँ तक पहुंची, सेनापति सेना जहां पर छावनी लगाए बैठी थी वहां तक पहुंची। अब वहां से सैनिक आ गए उसको देखने के लिए। पास ही ठहरी आउट्रम की सेना ने उसे पकड़कर गिरफ्तार कर लिया, क्योंकि वो रो रही थी उन खंडरों पर बैठे। तो सेना आई, उन्होंने पूछा कि आखिर क्या बात है, क्यों तुम यहाँ पर रो रही हो जैसे। उतने में आउट्रम आ जाता है वहां पे। आउट्रम कहता है अरे ये तो वही कन्या है जिसे हे बचाना चाहता था, यानी कि मैना, और तुरंत उसे पकड़ लिया जाता है। जब उस, उसको पकड़कर वो लोग क्या गिरफ्तार कर लें। मैना ने आउट्रम से जी भर के रोने की अनुमति मांगी, किंतु क्रूर आउट्रम ने को उस पर दया ना आई। उसने मैना को गिरफ्तार कर लिया और कानपुर के किले में बंद कर दिया। फिर उसे धधकती आग में फेंक दिया गया। मैना जल के भस्म हो गई। तो क्या हुआ कि उसको उसने बहुत कोशिश करी कि जो है ये मेरा महल है, मैं यहाँ पर थोड़ी देर बैठकर रोना चाहती हूँ, लेकिन आउट्रम ने उसकी एक बात नहीं मानी। उसे तुरंत कहाँ लेकर आया, कानपुर। बिठूर के पास में था, बिठूर का किला तो टूट टूट चुका था, तो वो कहाँ उनको पकड़ के लेकर आया, कानपुर लेकर आता है और कानपुर के किले में बंद कर दिया जाता है।
फिर बहुत क्रांतिकारी वहाँ पर हल्ला करने लगते हैं कि इतनी छोटी सी बेटी को, बच्ची को क्यों उन्होंने गिरफ्तार किया, क्या हुआ। तो क्या दूसरे दिन अब उसको फांसी देना कुछ करना थोड़ा वो था, तो उन्होंने क्या किया, दूसरे दिन उस देवी मैना को एक आग के कुंड में धकेल दिया। वो छोटी सी लड़की, तेरह चौदह साल की लड़की, उसको जलती हुई आगों के आग के बीच में अंग्रेज सेना सेनापति आउटरम फेंक देता है और इस तरीके से देवी मैना भस्म कर दी जाती है। ये कोई काल्पनिक कहानी नहीं है, ये एकदम सच्ची कहानी है। सच्ची कहानी पे चपला देवी ने एक रिपोर्ट जो बनाई थी वो हमारे सामने रखी गई थी। तो यहाँ पर किस तरीके से नाना साहब ने अपने देश को बचाने के लिए इतनी क्रांति करी, क्रांति करने के बाद वो पकड़ में नहीं आए और उनका पूरा घर तोड़ दिया गया और उनकी एक छोटी सी बच्ची, छोटी सी बच्ची ने भी हमारे देश के लिए इतना ज़्यादा, इतना बड़ा बलिदान यानी कि अपनी जान का बलिदान दिया। तो यहाँ पर चपला देवी ने ये चीज़ हमें समझाने और बताने की कोशिश करी अपने रिपोर्ट के ज़रिए कि इस देश को आज़ाद कराने के लिए बहुत से लोगों ने खून बहाया, बहुत से लोगों ने तकलीफें दी, लेकिन कुछ की चीज़ें हमारे सामने आती हैं और कुछ लोगों की हमारे सामने नहीं आती। जैसे देवी मैना की जो ये कहानी है ये हमारे सामने नहीं आई। जब भी इस कहानी को हम पढ़ते हैं तो हमें बहुत तकलीफ होती है कि वो एक छोटी सी लड़की जिसका कोई दोष नहीं था उसको मार दिया जाता है। तो एंड में इस कहानी से जो हमें सीख मिल रही है वो क्या है कि इतनी क्रूरता कहीं पर भी किसी हद पर भी ठीक नहीं होती। अंग्रेजों ने जो क्रूरता हमारे देश पर दिखाई है वो शायद हम सिर्फ अभी सुन सकते हैं, लेकिन जिन लोगों ने उसको भोगा है वो बहुत ही दर्दनीय थी। तो यहाँ पर हमने आपको ये चैप्टर का सार पूरा ख़त्म कराया, पुस्तिका में पाठ के बाद में दिए गए हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, बालिका मैना ने सेनापति हे को कौन कौन से तर्क देकर महल की रक्षा के लिए प्रेरित किया। तो क्या हुआ था जी, जब नाना साहब छोड़कर चले गए थे, देवी मैना से को नहीं ले जा सके थे, तो अंग्रेज आ गए थे और अंग्रेजों ने क्या कर दिया था, महल में लूटपाट शुरू कर दी थी और तुरंत ही सेनापति हे ने बोला कि अब इस किले को तोड़ दिया जाए, ऐसा जो है गवर्नर जनरल का आदेश है, तोड़ के गिरा दिया जाए। ये बात सुनते ही एक छोटी सी बच्ची महल में प्रकट हो गई थी और उसने बोला था कि इस महल को मत गिराइए। अब उसने नहीं गिराने के क्या-क्या तर्क दिए कि क्यों मत गिराइए, तो इस क्वेश्चन में क्या चीज दी है हम पूछ देखते हैं। बालिका मैना ने अपने पिता के महल की रक्षा के लिए निम्नलिखित तर्क दिए। पहला, मैना ने तर्क दिया कि महल को गिराने से सेनापति के किसी भी उद्देश्य की पूर्ति नहीं होगी, क्योंकि भाई अंग्रेजी शासक क्या चाहते थे, नाना साहब को पकड़ा जाए। क्या महल गिराने से नाना साहब पकड़ में आ जाते? तो उसने सबसे पहला तर्क ये दिया कि अंग्रेजी शासक या सेनापति अगर इस महल को गिराएंगे तो उनके उस उद्देश्य की पूर्ति नहीं होगी जो वो चाहते हैं, यानी कि नाना साहब को पकड़ना चाहते हैं, तो ये उद्देश्य पूर्ण ही नहीं हो सकता।
फिर दूसरा, मैना ने अंग्रेजों के विरुद्ध शस्त्र उठाने वालों को दोषी बताया और कहा कि इस जड़ पदार्थ मकान ने उनका क्या बिगाड़ा है। तो मैना ने ये चीज कहा, उसने ये चीज मानी कि अंग्रेजों के खिलाफ जो लोग अपने शस्त्र उठा रहे हैं, मतलब क्रांतिकारी और स्वतंत्रता सेनानी जो भी हैं, जो शस्त्र उठा रहे हैं, माना कि वो गलत कर रहे हैं, लेकिन उस गलत में इस घर का क्या दोष है, इस महल का क्या दोष है, ये तो निर्जीव है, इसको क्यों गिराया जाए, ये एक उन्होंने तर्क दिया। फिर तीसरा तर्क उन्होंने क्या दिया, मैना ने सेनापति हे को अपना परिचय देकर कहा कि वह अपनी मरी हुई पुत्री मेरी की सहेली है और उसका आखिरी पत्र अभी भी उसके पास सुरक्षित है। तो मैना ने अब जब इस दो तर्क से काम नहीं चला तो मैना ने फिर आखिरी तर्क ये दिया था कि वो जो, यानी कि मैना जो है वो सेनापति हे की मरी हुई पुत्री जो मर चुकी है मेरी, उसकी सहेली है और उसके मरने पर उसके बहुत दुख हुआ था और जो उसका एक पत्र अभी तक उसने संभाल कर रखा है। क्यों? क्योंकि वो उसकी सबसे प्रिय सहेली थी। तो इस तरीके से मैना ने तीन तर्क दिए यहाँ पर। इन तीनों तर्कों से ये चीज साबित कर रहे आपको, जब आप जब भी आप लिखेंगे, आंसर लिखेंगे, तो इन्हें आप थोड़ा सा तोड़ मरोड़ अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं। लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि मैना ने जिस तर्क को सामने रखा है वो महल को ना तोड़े जाने के लिए है। ठीक, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैना जड़ पदार्थ मकान को बचाना चाहती थी पर अंग्रेज उसे नष्ट करना चाहते थे, क्यों? भाई मैना के लिए वो मकान निर्जीव जरूर था, मगर अब उसके रहने का वही आखिरी ठिकाना था, क्योंकि उसके पिताजी तो उससे दूर जा चुके थे। तो इसको हम कैसे लिखेंगे? मैना अपने मकान को बचाना चाहती थी क्योंकि वह मकान उसकी पैतृक धरोहर थी। उसी में मैना का बचपन, पिता की, परिवार की यादें समाई हुई थी। तो क्या हुआ, वो उसका पैतृक घर था, यानी कि उसके पापा का, उसके दादा का, परदादा का बनाया हुआ वो घर था। तो वो नहीं चाहती थी कि इतना ऐसा वो, और उसमें उसी ने जन्म लिया, उसके पापा, माँ, पिताजी, सारे परिवार की यादें उसी घर के अंदर थी। और आज उसके पास कोई भी नहीं था। इवन जो पिताजी भी थे अब वो भी उसके साथ नहीं थे, अब वो पूरी दुनिया में अकेली थी। अब अगर उससे उन यादों का सहारा भी छीन लिया जाए तो वो कैसे जिएगी? तो इसीलिए वो चाह रही थी कि वो मकान ना तोड़ा जाए। वह उसके जीवन का आखिरी सहारा भी हो सकता था, इसलिए वह उसे बचाना चाहती थी। नाना साहब ने अंग्रेजों का नरसंहार करके उसे बहुत हानि पहुंचाई थी, उनसे बदला लेना। अब यहाँ पे आप पैराग्राफ चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले मैना क्यों बचाना चाहती थी? क्यों? क्योंकि वो उसकी पैतृक संपत्ति थी, वहां पर उसका, उसकी यादें, उसके पिताजी की यादें, उसके परिवार की यादें, उसकी बचपन की यादें सब वही थी और वो उसके जीवन का आखिरी सहारा था।
ये बताएंगे। अब इसके बाद अंग्रेज क्यों तोड़ना चाहते थे? नाना साहब ने अंग्रेजों का नरसंहार किया था, मतलब बहुत सारे अंग्रेजों को मारा था। इससे अंग्रेजी शासक जो हैं वो नाना साहब से बुरी तरह खफा थे, बहुत ज्यादा खफा थे, खफा मतलब नाराज थे। उनसे बदला लेने के लिए अंग्रेज सरकार उनसे जुड़ी हर निशानी को नष्ट करना चाहती थी। मतलब वो इवन वो छोटी सी बच्ची मैना, उस तक को मारने का आदेश इसलिए आ गया था क्योंकि अंग्रेज शासन चाहते थे कि उनकी एक भी निशानी इस दुनिया के अंदर जीवित या पूर्ण रूप से ना बचे। यह राजमहल उनके दुश्मन नाना साहब का था। ब्रिटिश सरकार से मिले आदेश के अनुसार वे उसकी हर निशानी को मिट्टी में मिला देना चाहते थे ताकि देश में फिर से को, कोई अंग्रेजों के विरुद्ध आवाज ना उठा सके। एक तो वो उसके उनके विरोधी थे, नाना साहब अंग्रेजों के विरोधी थे, उन्होंने नरसंहार किया था, बहुत बुरी तरीके से हानि पहुंचाई थी उनकी प्रतिष्ठा को, मान को अंग्रेजों के। अब ये तो करना ही करना था, साथ में पूरी दुनिया को ये सबक भी सिखाना था कि अगर अंग्रेजों के खिलाफ अगर आप कोई भी एक्शन लेंगे, कोई भी कदम उठाएंगे तो उसका ऐसा ही हश्र होगा। तो ये एक सबक सिखाने के लिए भी था और दूसरा अपने गुस्से, अपने अहम को सेटिस्फाई करने के लिए भी ये अंग्रेजों ने करना चाहते थे ताकि उस महल को गिरा दिया जाए। सर थॉमस हे के मैना पर दया भाव के क्या कारण थे? सर थॉमस हे जब वो बोलते हैं ना, मैना बोलती है कि मैं आपकी पुत्री ए, मैरी की सहेली हूँ और जब वो मृत्यु को प्राप्त हुई थी तो मुझे बहुत दुख हुआ था, उसका लिखा हुआ एक पत्र आज भी मेरे पास है। ये सारी बात जब मैना उनको बताती है तब सर थॉमस हे में जो है क्या होता है, वो थोड़ा सा सहानुभूति आ जाती है। तब वो कोशिश करने लगते हैं कि मैना के महल को ना गिराया जाए। तो यहाँ पर हम कैसे लिखेंगे, मैना सर थॉमस हे की मृत्यु पुत्री मेरी की प्रिय सखी थी। दूसरा कारण यह होगा कि हे मैना के घर आते रहते होंगे और तब वे मैना को अपनी पुत्री के समान ही प्यार करते थे। मैना के रूप में उन्हें अपनी मृत्यु पुत्री मेरी की छवि दिखाई दी होगी और उनके मन में ममता जाग गई होगी। उन्हें मैना के तर्कों में सच्चाई नजर आई होगी। ये सभी कारण रहे होंगे कि हे के मन में मैना के प्रति दया भाव उत्पन्न हुआ। अब जाहिर सी बात है, जब मैरी आती थी, यानी कि सर थॉमस हे की पुत्री आती थी, तो खुद सर थॉमस हे भी उस महल में आते थे और मैं जो है मैना से मिलते थे। तो इससे क्या हुआ, एक प्यार लगाव, क्योंकि उनकी पुत्री मर चुकी थी, तो अब एक थोड़ा सा प्यार भाव यहाँ पर आया। अब जिस तरीके से उनकी पुत्री मर गई थी, वो अब दुनिया में अकेले थे, उसी तरीके से कंडीशन मैना की थी। मैना के पिता नहीं थे, अब वो पूरी दुनिया में अकेली थी। तो अब एक अकेले या सहारा उसका घर था, अगर वो भी गिरा दिया जाता तो वो भी एक मुश्किल का काम था। इसलिए जो है सर थॉमस हे के मन में मैना के लिए सहानुभूति जागी और वो घर को बचाने के लिए प्रयास करने लगे।
नेक्स्ट, मैना की अंतिम इच्छा थी कि वह उस प्रासाद के ढेर पर बैठकर जी भर कर रो ले, लेकिन पाषाण हृदय वाले जनरल ने किस भय से इसकी इच्छा पूर्ण ना होने दी। देखिए इसमें कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स हैं, समझिए। क्या है प्रासाद, प्रासाद मतलब महल, ठीक है। महल जब टूट जाता है तो उसका जो ढेर बचा था उस पे जी बैठ के जी भर के रो लेना चाहती थी मैना, लेकिन पाषाण हृदय जनरल, पाषाण हृदय मतलब पत्थर हृदय, जनरल ने किस पता नहीं किस भय के कारण जो है उसको वहां पर बैठ के रोने नहीं दिया। अब कारण क्या था, जनरल किस भय से, भय कौन सा था, अब हमें ये बताना है। मैना महल के ढेर पर बैठकर जी भर के रो लेना चाहती थी, पर पाषाण हृदय जनरल आउट्रम ने उसकी यह इच्छा पूरी ना होने दी। जनरल आउट्रम के मन में भय रहा होगा कि अगर उसने नाना साहब की बेटी के प्रति जरा भी सहानुभूति दिखाई तो ब्रिटिश सरकार का गुस्सा उस पर फूट पड़ेगा, उसे इसके लिए कठोर दंड भी मिल सकता है। इस कारण उसने मैना की यह छोटी सी इच्छा भी पूरी ना होने दी। तो कारण क्या था भाई, सबसे पहले किसने सहानुभूति दिखाई थी, सर थॉमस हे ने। तो उनको उनको भी बहुत ज़्यादा चीज़ें सुननी या सहनी पड़ेंगी, ये चीज़ आउट्रम को पता चल गई थी। अब अगर वो सहानुभूति दिखाता मैना के प्रति तो यही सब चीज़ें उसको भी झेलनी पड़ती कि ब्रिटिश शासक जो है वो उससे नाराज हो जाते, ब्रिटिश सरकार उनसे नाराज हो जाती आउट्रम से, और हो सकता है इस बात अगर मैना उनके हाथ से निकल जाती तो इस बात की पनिशमेंट भी यानी कि उनको दंड भी दिया मिल सकता था। तो ये कई सारे डर थे जो आउट्रम के मन में थे, इसीलिए आउट्रम ने मैना की बात को नहीं माना और तुरंत उसको गिरफ्तार कर लिया। क्या बात नहीं मानी कि वो उस महल के ढेर पर रोना चाहती थी, मगर उसे वहां पर रोने नहीं दिया गया और उसे बंदी बनाकर कहाँ ले गए, कानपुर। तुरंत गिरफ्तार करके कानपुर ले गए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालिका मैना के चरित्र की कौन कौन सी विशेषताएं आप अपनाना चाहोगे और क्यों? कई उनके अंदर विशेषताएं थी, तो इसे जो है एग्जाम आपसे पूछा गया है कि आप किन किन कौन कौन सी थी, पहले आप ये बताएंगे और फिर कौन कौन सी आप अपनाना चाहते हैं आप ये बताएंगे। तो ये आप पर डिपेंडेड है, आप लिखिए। हमने भी कुछ चीजें बताई हैं, आप चाहें तो उनसे हेल्प लेकर कुछ अपने लिए भी नया लिख सकते हैं। तो पहला क्या है, बालिका मैना के चरित्र से से हम देश प्रेम की भावना, साहस, स्पष्ट वक्ता, निडरता, भावुकता और तर्कशीलता की विशेषताएं अपनाना चाहेंगे। अभी बड़े भारी भारी वर्ड्स, इनका मतलब मैं आपको समझा देती हूँ। देश प्रेम, ठीक है, ये तो हमारे लिए इजी है कि वो अपने देश के प्रति प्रेम करती थी क्योंकि उसके पिताजी खुद एक क्रांतिकारी थे। दूसरा साहस, वो जो है साहसी लड़की थी। अंग्रेज, पूरी अंग्रेज की एक फौज महल के अंदर घुसी हुई थी, लूटपाट कर रही थी, लेकिन वो भी निकल के आग के सेनापति के सामने खड़ी हो जाती है, बहादुरी दिखाते हुए कि इस महल को मत गिराइए। स्पष्ट वक्ता, अपनी बात को पूर्ण रूप से कहा उसने, बिना डरे, उसने बोला ना इस महल को मत गिराइए, क्यों? क्योंकि ये मेरा घर है। और उसके तर्क भी उसने दिए, तो इसीलिए क्या दिया? निडरता, बिना डरे, बिना डरे उसने सारी अपनी बात जो है सामने रखी। फिर भावुकता, भावुक लड़की थी, क्यों? क्योंकि वो एक जड़ मकान के लिए इतना ज्यादा संघर्ष कर रही थी कि कोई उसे गिराए नहीं, और जब वो टूट जाता है तो उसके ऊपर बैठकर रोती भी है। तो यहाँ पर क्या दिखाई देता है कि वो भावुक थी। तर्कशीलता, यानी कि हर चीज का तर्क दे रही थी कि क्यों इस मकान को नहीं, यानी इस महल को क्यों नहीं गिराया गिराया जाना चाहिए। तो ये सारे वर्ड्स हम दे सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ ऐसे गुण हैं जो आप अपनाना चाहें तो उनको भी ले सकते हैं। इसके अलावा आपको अगर नैना के अंदर कोई और विशेषताएं दिखाई देती हैं तो आप उनको भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा ये हमें पाठ से अलग नहीं करना है कि आप कुछ और चीजें ऐड करते जाएं जो पाठ में नहीं शो हुए। तो जो भी चीज आप ऐड करोगे पाठ को ध्यान में रखते हुए ऐड करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइम्स पत्र ने 6 सितंबर को लिखा था, बड़े दुख का विषय है कि भारत सरकार आज तक उस दुर्दांत नाना साहब को नहीं पकड़ सकी। इस वाक्य में भारत सरकार से क्या आश्रय है? यहाँ पर भारत सरकार से आश्रय है ब्रिटेन शास, ब्रिटिश शासक के आदेशों के अंतर्गत चलने वाली ऐसी सरकार जिसे अंग्रेज अधिकारी उसके नाम से चलाते थे। अब सबसे पहले उन्होंने यहाँ पर क्या दिया, भारत सरकार। तो उस समय भारत की तो अपनी कोई सरकार नहीं थी, भारत तो परतंत्र था। किसके अधीन था? अंग्रेजों के अधीन था। और वहां पे शासन कौन कर रहा था? अंग्रेज ही शासन कर रहे थे, मगर कहां से नियुक्त? ब्रिटिश, ब्रिटेन से नियुक्त किए गए थे। ब्रिटेन से कुछ लोगों को नियुक्त किया गया था जो भारत में शासन चला रहे थे। तो यहाँ भारत सरकार से तात्पर्य था वो लोग जो यहाँ पर शासन करने के लिए ब्रिटेन से नियुक्त किए गए थे। भारत सरकार शब्द उनसे तात्पर्य रखता है। तो इस पाठ में प्रयुक्त सभी क्वेश्चन आंसर्स को हमने आपको समझाया, लेकिन एक चीज और बहुत ध्यान से देखिएगा कि कुछ क्वेश्चन इससे अलग भी आपसे पूछे जा सकते हैं, तो उन्हें आपको अपनी तर्क क्षमता, बुद्धि क्षमता के साथ में लिखना होगा। तो आगे थोड़ा सा और वेट करिए, हम अपना नेक्स्ट चैप्टर लेके थोड़ी देर में आपके सामने फिर से हाजिर होते हैं। Thank you.